Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग डिस्कस करेंगे नेचुरल गैस और क्रूड ऑयल के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं, पहले हम लोग नेचुरल गैस के बारे में देखेंगे, फिर हम लोग देख सकते हैं क्रूड ऑयल पे। दोनों ही जगह पे हम लोग देखेंगे किन लेवल्स पे यहाँ पे बाइंग और किन लेवल्स पे हम लोग को यहाँ पे सेलिंग करनी है। बट इससे पहले हम लोग एक बार कल की क्या ट्रेड्स थी वो भी हम लोग देखेंगे, क्योंकि उससे हम लोग को सबसे ज़्यादा सीखने के लिए मिलता है। अब यहाँ पे फिलहाल देखा जाए तो कल के दिन पे हम लोगों ने डिस्कशन किया था, अगर इन वाले लेवल्स के ऊपर अगर मार्केट जाती है तो फिर हम लोग यहाँ पे इन वाले लेवल्स तक के ट्रेड ले सकते हैं। और एग्जैक्टली देखोगे तो ये वाले पॉइंट नहीं टच किया, लेकिन फिर भी यहाँ पे अपना टारगेट ऑलमोस्ट देख सकते हो कि कंप्लीट कर चुका है। अब ऐसे सिचुएशन से आप लोग कैसे बच सकते हो कि जब अचानक से टारगेट से पहले ही अपने आ, कोई भी चीज़, स्टॉक हो, कंपनी हो, नेचुरल गैस हो, क्रूड ऑयल हो, निफ्टी हो, बैंक निफ्टी हो, किसी भी चीज़ में, तो यूजुअली जब ऐसा केस होता है तो आप लोग पहली चीज़ तो ये कर सकते हो, जब टारगेट का आपका 50% मिल चुका है तो सबसे पहले तो अपना टारगेट, अपना स्टॉप लॉस जो है उसको अपडेट करके अपने एंट्री पॉइंट पे लगा दो, ताकि नुकसान ना हो। मैक्सिमम लॉस जो इस केस में होगा फिर आपका वो ट्रांजैक्शन कॉस्ट होगी, तो उस केस में आप लोग को नुकसान होने का चांसेस बहुत ही मिनिमम हो जाते हैं। फिर अगर एक चीज़ और देखो कि ऑलमोस्ट 80% टारगेट डन होने लगता है, तो वहाँ पे आप लोग को प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट कर देनी चाहिए। 80% के बाद कभी भी आप लोग देख सकते हो कि रिवर्सल हो सकता है, तो उस केस में थोड़ा सा हम लोग को यहाँ पे सतर्क हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे भी अगर देखा जाए तो 80 के ऑलमोस्ट 90-95% टारगेट हम लोग को डन हो चुका था। तो यहाँ पे धीमे धीमे ऑब्वियसली प्रॉफिट आप लोग बुक करना स्टार्ट कर देना चाहिए आपको। अब यहाँ पे आज की बात की जाए, पुरानी ड्राइंग्स हटा देते हैं हम लोग यहाँ पे। आज के दिन पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे करंट लेवल्स पे आपको एक छोटा सा रेजिस्टेंस देखने के लिए मिलेगा और उसी के बेसिस पे आज हम लोग यहाँ पे ट्रेड करेंगे, क्योंकि यहाँ पे कोई पुराना हम लोग को अगर लेवल्स देखने जाएंगे तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे वॉलेटिलिटी देखने के लिए मिल रही है, तो इतने बड़े टारगेट्स हम लोग को अभी फिलहाल हो सकता है कि ना मिल पाए, लेकिन फिर भी हम लोग तैयारी रखेंगे ताकि अगर बड़ा मूवमेंट हुआ तो हम लोग वहाँ पे एटलीस्ट कैप्चर कर पाएँ, उसको मिस आउट ना करें हम लोग। अभी फिलहाल अगर देखोगे तो यहाँ पे आप लोग इन वाले लेवल्स पे स्टॉप लॉस डाल सकते हो, जो कि 236.10 वाला लेवल है। अभी इसके ऊपर अगर breakout देता है तो फिर सबसे पहला टारगेट तो हम लोग यहाँ पे लेंगे, जो हम लोग को कल का मतलब हाई था। उसके बाद ये वाला गैप जो भी फिल करेगा, ये पूरा गैप फिल करने की अगर कोशिश करता है तो 242 का आपका सेकंड टारगेट होगा, और मोमेंटम अगर बढ़ा रहा तो फिर हम लोग को ये वाले टारगेट्स भी देखने के लिए मिल सकते हैं। लेकिन एक बात याद रखना कि यहाँ पे 242 के आसपास आपको एक रेजिस्टेंस जैसे मिल सकता है, क्योंकि एक ये गैप है और गैप हमेशा एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस या स्ट्रॉन्ग सपोर्ट प्रोवाइड करता है। इस केस में एक हमें यहाँ पे रेजिस्टेंस के फॉर्म में नजर आ रहा है, तो एक यहाँ पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस नजर आ सकता है, लेकिन ये वाले लेवल्स भी ब्रेक कर गया इजीली तो फिर आपको ये वाले टारगेट्स देखने के लिए मिल सकते हैं। डाउन साइड्स की बात की जाए तो ऑब्वियसली क्योंकि डाउन साइड अपसाइड हमेशा दोनों ही चीज़ पॉसिबल होती है, किसी भी एक डायरेक्शन में मोमेंटम कभी कंफर्म नहीं होता है। अभी इसके अंदर अगर मानते हैं कि यहाँ पे अगर प्रोमिनेंट क्लोजिंग मिल जाती है, मतलब प्रॉपर क्लोजिंग मिल जाती है, तो फिर उसके बाद हम लोग डाउन साइड की ट्रेडिंग भी स्टार्ट कर सकते हैं। एक बहुत ही मिनिमम या छोटा सा टारगेट आप लोग यहाँ पे इन वाले लेवल्स का रख सकते हो स्कैल्पिंग के लिए। उसके बाद यहाँ पे अगर ये वाले लेवल्स ब्रेक कर देता है तो फिर हम लोग यहाँ तक के टारगेट्स भी रख सकते हैं, जो कि 232 का हो।
दोनों ही टारगेट छोटे हैं, बहुत बड़ा टारगेट नहीं है, क्योंकि इससे बड़ा अगर टारगेट अगर लिया जाए तो यहाँ तक भी आ सकती है मार्केट, लेकिन छोटे-छोटे लेवल्स हैं, तो ये सारे लेवल्स हम लोग को मार्क करने पड़ेंगे और एज अ टारगेट लेके हम लोग चलेंगे यहाँ पे। छोटा-मोटा प्रॉफिट भी होता है तो यहाँ पे हम लोग वहाँ पे लेके एग्जिट कर सकते हैं। अब बात की जाए क्रूड ऑयल की, तो क्रूड ऑयल पे भी हम लोगों को कल यहाँ पे एक अच्छी ट्रेड देखने के लिए मिली थी। पहला टारगेट जो था वो यहाँ पे हम लोग को मिला प्रॉपरली। उसके बाद अगर देखोगे तो यहाँ पे इन वाले लेवल्स के नीचे क्लोजिंग देना स्टार्ट कर दिया था, तो ये एक एग्जिट पॉइंट भी आपका बन गया था। ये वाला लेवल डायरेक्टली ब्रेक किया था बिना किसी रीटेस्टिंग के, तो ऑब्वियसली थोड़ा बहुत रीटेस्टिंग पॉसिबल थी या पुल बैक के समय थोड़ा सा फॉल भी आ सकता था। तो यहाँ पे एक मतलब हम लोगों को कल देखो तो टारगेट मिल गया, उसके बाद आप लोग एग्जिट कर गए होगे तो अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे मिल गया होगा। उसके बाद मार्केट तेजी से गिरी और उसके बाद वी शेप रिकवरी देखने के लिए भी मिली थी। अब इस वी शेप रिकवरी में कोई बाय करने का हमारा बेसिस नहीं होता है। वी शेप रिकवरी यूजली सस्टेन नहीं करती है और ऐसे केस में काफ़ी मतलब एक तरह से कह सकते हो कि रिस्क बढ़ जाता है, क्योंकि एग्जैक्टली अगर देखा जाए ये पॉइंट पे हम लोग पिन पॉइंट करके बाय नहीं कर सकते, और अगर बाय कर भी लिया तो इस कैंडल के ऊपर करोगे कुछ ना कुछ तो, और उसमें स्टॉप लॉस देखोगे तो बहुत बड़ा लग जाएगा। तो ये बाय करना मुश्किल होता है, और मुश्किल क्या मतलब ऐसा बाय करना भी नहीं चाहिए ऐसी वाली ट्रेड्स, क्योंकि usually V shape recovery sustain नहीं करती, किसी भी समय वो गिर सकती है। अब करंट लेवल्स पे देखोगे तो यहाँ पे आपको एक थोड़ा सा सपोर्ट देखने के लिए मिलेगा, अगर मार्केट इन वाले सपोर्ट को ब्रेक करती है तो फिर हम लोग यहाँ पर डाउन साइड की ट्रेड्स लेना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहला टारगेट आपका इन वाले लेवल्स का होगा और फिर दूसरा टारगेट हम लोग यहाँ वाले लेवल्स का लेंगे। 6428 पहला टारगेट, 6380 दूसरा टारगेट। बाइंग साइड की बात की जाए तो बाइंग साइड पे भी टारगेट बन सकता है, लेकिन थोड़ा सा तेज़ी से क्योंकि मार्केट आई है तो इसलिए हम बाइंग करना बहुत ज़्यादा प्रेफर नहीं करेंगे यहाँ पे। और थोड़ी बहुत रीटेस्टिंग नहीं हुई है तो वो भी एक थोड़ा सा मिसिंग पॉइंट है यहाँ पे। बाइंग साइड की बात की जाए तो फिर हम लोग यहाँ तक के टारगेट्स रख सकते हैं। सिंपली एक टारगेट रखेंगे और दूसरा टारगेट अगर रखना चाहो तो ऑब्वियसली रख सकते हो, लेकिन रिस्क हमेशा यहाँ पे रहेगा, एक चीज़ याद रखना, क्योंकि अभी भी किसी भी तरह की रिटेस्टिंग नहीं हुई है तो वो इंपॉर्टेंट है। ये थोड़ा सा वॉलेटिलिटी हो रही है, क्रिएट हो रही है, एकदम प्रॉपर रिटेस्टिंग नहीं है यहाँ पे, तो ये एक चीज़ देखने वाली है। तो ये पहला टारगेट आप लोग रख सकते हो, दूसरा टारगेट फिर यहाँ पे थोड़ा सा एक्सटेंड करके स्लाइटली डबल सिक्स फाइव फोर पे भी लिया जा सकता है। अभी के लिए फिलहाल यहाँ से चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। सारे लेवल्स मार्क कर लेना। यहाँ पे एक थोड़ा छोटा सा हेड एंड शोल्डर भी पैटर्न भी बन सकता है, तो उस पर भी थोड़ा सा ध्यान रखना। इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.